आप सभी का universe of awareness चैनल में welcome करता हूं। आज मैं आप लोगों को double A triple C counselling की डेट आ जाने के कारण इसमें होने वाले कन्फ्यूजन व परेशानी के बारे में बताऊंगा, ताकि आप लोग खुद रजिस्ट्रेशन करके और जानकारी हासिल करने के साथ साथ सिक्योरिटी मनी भी जो बहुत से लोगों का डूब जाता है बचा सकें। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि double A triple C counselling Ayush ministry के अधीन होता है, जिसमें आयुष का लघु रूप है ए से आयुर्वेद, वाई से योगा, यू से यूनानी, एस से सिद्धा और एस से होम्योपैथी। अब आप लोग यह क्लियर जान लें, आयुष एक मंत्रालय बन चुका है जिसमें आगे B H M S, B A M S, B U M S, B S M S काफ़ी ग्रोथ करेगा। इस COUNSELLING डेट एक सितंबर से शुरू हो रही है, जिसका शेड्यूल मैं अपलोड कर रहा हूँ। इसमें आप लोगों को कुछ कन्फ्यूजन रजिस्ट्रेशन करते समय होता है तो क्लियर हो जाएगा। सर्वप्रथम आप यह जान लें, अगर आपको एम बी बी एस और B D S government college नहीं मिलने पर इधर आते हैं और मन में यह इच्छा होती है कि इस साल आयुष में एडमिशन लेकर फिर से एम बी बी एस की तैयारी करेंगे, इस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं, उसको आप लोग मेरे चैनल पर देख सकते हैं और क्लियर हो जाएगा। आज मैं केवल ayush counselling की बात करूंगा। सबसे पहले आप लोगों को गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाकर डबल ए ट्रिपल सी लिखकर सर्च करेंगे, वहाँ पर इस तरह का विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो पांचवा टैब दिखाई दे रहा है यूजी COUNSELLING, इस पर क्लिक करके विंडो ओपन कर लेना है और रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन का मतलब होता है कि अपना फुल जानकारी जो आप नीट का एग्ज़ाम भरते समय दिए थे उसी तरह से यहाँ पर भरना है। इसके लिए आप अपने घर का कंप्यूटर या लैपटॉप का उपयोग करें, ना आता हो तो अपने किसी परिचित का हेल्प लें। आप रजिस्ट्रेशन से पहले round one, round two, round three, round four क्या होता है जान लें, क्योंकि बहुत से बच्चे जो ग्रामीण इलाके से आते हैं या जहां नेटवर्क ठीक से काम नहीं करता है, परेशान होकर साइबर कैफ़े में जाते हैं और वहां COUNSELLING के नाम पर पैसा भी ज़्यादा देते हैं और सिक्योरिटी मनी भी रिफंड नहीं मिलता है। आप यह जान लें राउंड वन, टू, थ्री, फोर क्यों होता है। यह इसलिए होता है क्योंकि जो बच्चे रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग के बाद भी एडमिशन नहीं लेते हैं तो सीट वैकेंट रह जाती है और उसे भरने की प्रक्रिया को ही राउंड वन, टू, थ्री दिया जाता है।
आप सभी लोग राउंड वन में रजिस्ट्रेशन करें। आप नीट फॉर्म भरते समय जो ईमेल आईडी, पासवर्ड बनाए थे वही सब डिटेल यहाँ भी रजिस्ट्रेशन करते समय भरना चाहिए और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फीस भी यहीं आपको जमा करना चाहिए। शेड्यूल में जो भी टाइम दिया है आप उससे आठ दस घंटा पहले पूरा कर लें। अगर राउंड वन में किसी कारण आप रजिस्ट्रेशन छूट जाता है, नहीं कर पाते हैं तो घबराए नहीं, राउंड टू थ्री में भी कर सकते हैं। और चॉइस फिलिंग और लॉकिंग में आए, यहाँ पर आपको क्या लेना है, कौन सा ब्रांच लेना है, बी ए एम एस लेना है, बी एच एम एस लेना है, बी यू एम एस लेना है या बी एस एम एस लेना है, सेलेक्ट करें। और कॉलेज भरते समय सबसे ज़्यादा ध्यान ये रखना है कि जो अच्छा कॉलेज है जिसकी प्रायोरिटी आप पहले चाहते हैं उसको सबसे ऊपर भरें। अगर उस कॉलेज को आप नीचे भर देते हैं और उससे पहले वाला कॉलेज आपको मिल जाएगा तो फिर उस कॉलेज में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। इसलिए कॉलेज भरते समय ये ज़रूर ध्यान रखें कि सबसे पहले गुड प्रायोरिटी वाला कॉलेज ऊपर रखें और उसके बाद उससे भरते हुए नीचे आएँ, ताकि एक बार कॉलेज मिलने के बाद फिर आपको पछतावा ना हो। इससे इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर एक ऐप भी मैं दे रहा हूँ ताकि आप अगर किसी वजह से कॉलेज भरने में दिक्कत आ रही हो तो इस ऐप के माध्यम से आप जो है उसमें रैंक और कॉलेज देखकर अपना चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। यह ऐप केवल ALL INDIA QUOTA वाले बच्चों के लिए ही है। वे अच्छा कॉलेज व स्कोर देखकर अपना चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। और लॉकिंग का मतलब होता है कि आपने अगर एक बार लॉक कर दिया तो फिर आप जो रजिस्ट्रेशन करते समय जो चीज़ भरे हैं जानकारी उसमें चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप लॉकिंग से पहले एक बार अपना रजिस्ट्रेशन को चेक कर लें एक एक चीज़, और उसमें कोई गलती ना रहे, उसके बाद फिर लॉक कर दें। अब ALL INDIA QUOTA में किसको बैठना चाहिए? जो लोग अदर स्टेट में पढ़ाई करना चाहते हैं वो ALL INDIA QUOTA में पर एडमिशन पा सकते हैं, और जो लोग केवल अपने स्टेट में ही पढ़ना चाहते हैं उन्हें पचासी परसेंट स्टेट कोटा में ही रजिस्ट्रेशन करना चाहिए, क्योंकि अगर उन्हें ALL INDIA QUOTA में सीट नहीं मिलता है तो वहीं उससे काफ़ी कम नंबर पर उन्हें अपने स्टेट कोटा से सी में एडमिशन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सीट बहुत ज़्यादा होता है, पचासी परसेंट सीट होता है। जनरली रजिस्ट्रेशन जो फीस की बात करें तो एक हज़ार रुपया जनरल के लिए होता है और सिक्योरिटी मनी दस हज़ार रुपया होता है। और रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए रजिस्ट्रेशन फीस पाँच सौ तथा सिक्योरिटी मनी पाँच हज़ार होता है।
और प्राइवेट या डीम कॉलेज में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन फीस पाँच हज़ार तथा सिक्योरिटी मनी पचास हज़ार होता है। सिक्योरिटी मनी के लिए याद रखिए, आप अपना या माता पिता या अभिभावक का अकाउंट नंबर ज़रूर भरें, नहीं तो सिक्योरिटी मनी रिफंड नहीं आएगा। अगर आप किसी साइबर में रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो भी अकाउंट, अपना अकाउंट ज़रूर भरवाएं और इस तरह आप ध्यान रखें कि अकाउंट भरने में गलती ना करें। इसी तरह अगर आप स्टेट कोटा के लिए COUNSELLING कराना चाहते हैं तो आप अपने स्टेट के वेबसाइट पर देखिए, जैसे स्टेट अपना अपना जो है COUNSELLING का डेट अनाउंस करते हैं तो स्टेट के आयुष वेबसाइट पर जाकर इसी तरह रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन करके आप अपना जो है फॉर्म सबमिट करके अपने स्टेट में एडमिशन ले सकते हैं। Thank you everyone.